हेलो दोस्तों, हमारे चैनल स्टडी रूप एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम भारतीय कृषि के बारे में पढ़ेंगे। भारतीय कृषि के अंतर्गत आने वाले फसलों की विशेषताओं पर चर्चा करेंगे और साथ ही उसके शीर्ष उत्पादक राज्यों पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम भारतीय कृषि के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य पर चर्चा कर लेते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत की कुल श्रम शक्ति का लगभग बावन प्रतिशत जनसंख्या कृषि और संबंधित कार्यों में संलग्न है। अर्थात हमारे देश के लगभग बावन प्रतिशत श्रम शक्ति कृषि और उससे संबंधित कार्यों में संलग्न है। अगर हम भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के क्षेत्र की बात करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि को प्राथमिक क्षेत्र में रखा गया है। प्राथमिक क्षेत्र में कृषि के अंतर्गत खेती, पशुपालन, मत्स्य पालन और वानिकी को शामिल किया गया है। यदि हम जीडीपी में कृषि का योगदान देखें तो अर्थव्यवस्था की जीडीपी में कृषि का योगदान लगभग 17 प्रतिशत है। अल्पविकसित देशों में प्राथमिक क्षेत्र का अर्थव्यवस्था में योगदान अधिक होता है। जैसे जैसे कोई देश अल्पविकसित से विकसित होता है तो वहाँ पर द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों के योगदान में वृद्धि होती है। द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत उद्योग आते हैं, जबकि तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत सेवा आते हैं। तो जिस प्रकार कोई देश अल्पविकसित से विकसित की ओर जाता है तो उसके प्राथमिक क्षेत्र की तुलना में द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों में योगदान सर्वाधिक होने लगता है। हमारे देश को कुल पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में विभक्त किया गया है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे देश को कुल पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में विभक्त किया गया है। अगला हम देखते हैं भारत में कृषि पद्धतियाँ। भारत में कृषि पद्धति के अंतर्गत पहली पद्धति है स्थानांतरित कृषि या फिर झूम कृषि। स्थानांतरित कृषि हमारे देश के पूर्वोत्तर राज्य अरुणाचल प्रदेश, असम, मिजोरम में जनजातीय समूहों के द्वारा किया जाने वाला एक कृषि पद्धति है। इस पद्धति में सबसे पहले जंगलों को काटकर उसे जला दिया जाता है और उसकी लकड़ी के जलने से जो राख होती है उससे मिट्टी की उर्वरकता बढ़ जाती है और उस स्थान पर दो से तीन वर्षों तक कृषि की जाती है। कृषि की उर्वरकता समाप्त हो जाने पर दूसरे स्थान पर जाकर पुनः जंगलों को काटकर यह प्रक्रिया की जाती है। तो इस कृषि पद्धति को स्थानांतरित कृषि या फिर झूम कृषि कहा जाता है, जो कि हमारे देश के पूर्वोत्तर राज्य अरुणाचल प्रदेश, असम और मिजोरम में जनजातीय समूहों के द्वारा की जाती है। मध्य भारत में स्थानांतरित कृषि अलग अलग नामों से जाना जाता है। अगली कृषि पद्धति है व्यापारी कृषि पद्धति। इस कृषि पद्धति में उच्च उपज वाली फसलों का उत्पादन कर व्यापार के उद्देश्य से फसल को उगाया जाता है, जैसे कपास, मूंगफली, चाय आदि। ये सभी व्यापक स्तर पर व्यापार के उद्देश्य से उत्पादन करते हैं, इस कारण इसे व्यापारिक कृषि कहा जाता है।
इस कृषि का मूल उद्देश्य व्यापार होता है, जिसके कारण व्यापक स्तर पर फसलों की खेती की जाती है। इसके अंतर्गत कपास, मूंगफली और चाय की खेती व्यापार के उद्देश्य से की जाती है। अगली कृषि पद्धति है जीवन निर्वाह कृषि पद्धति। कम जमीन पर जब अधिक जनसंख्या का दबाव होता है और इस कृषि के अंतर्गत जो कृषक होते हैं उनका मूल उद्देश्य स्वयं के खाद्यान्न की पूर्ति के लिए अन्न उत्पादन करना होता है और इसके अतिरिक्त स्थानीय स्तर पर भी थोड़ी बहुत मात्रा में उसका विक्रय किया जाता है। इसे जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। हमारे देश में बहुत बड़े क्षेत्र इसी कृषि पद्धति के अंतर्गत आते हैं। अगला है रोपण कृषि। वाणिज्यिक कृषि का यह एक प्रकार है जिसमें बड़े क्षेत्रफल और अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है। चाय, कहवा या फिर बगानी के अंतर्गत जो भी कृषि की जाती है वे सभी रोपण कृषि होती है और यह वाणिज्यिक कृषि के अंतर्गत आती है। तीसरा है सस्य कृषि। जब साल भर फसलों को बदल बदल कर बोया जाता है ताकि उसकी उपजाऊ क्षमता बनी रहे तो कृषि की इस पद्धति को सस्य कृषि कहते हैं। इस कृषि में दलहन फसलों को भी उगाया जाता है क्योंकि दलहन फसलों की जड़ों में राइजोबियम नामक सहजीवी होता है जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है और जिससे मिट्टी की उर्वरकता बढ़ती है। इस कृषि पद्धति में फसलों को बदल बदल कर बोया जाता है ताकि उसकी उर्वरकता बनी रहे और उत्पादकता में वृद्धि हो। अगली पद्धति है ट्रक फार्मिंग कृषि। इस पद्धति में फल और सब्जियों को दूर बाजार में भेजा जाता है। इसके अंतर्गत फलों, सब्जियों और फूलों की खेती की जाती है। इस पद्धति को ट्रक फार्मिंग कहा जाता है। अगली पद्धति है मिश्रित खेती। जब खेती के साथ पशुपालन, मत्स्य पालन, रेशम कीट पालन, वानिकी आदि भी की जाती है तो उसे मिश्रित खेती कहा जाता है। वहीं अगर हमसे पूछा जाए कि मिश्रित फसल खेती किसे कहते हैं, यहाँ पर फसल शब्द आया है, अर्थात एक जमीन पर एक साथ कई फसलें उगाई जाती है। ऐसा करने का मूल उद्देश्य होता है कि अनुत्पादकता की स्थिति में कुछ न कुछ मात्रा में कोई फसल मिल जाए। इस कारण एक ज़मीन पर एक साथ कई फसल उगा देते हैं ताकि कुछ न कुछ मिल जाए। अगला हम पढ़ते हैं भारत में ऋतुओं के आधार पर फसलों का वर्गीकरण। भारत में ऋतुओं के आधार पर फसलों को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला वर्गीकरण है खरीफ फसल। खरीफ फसल के अंतर्गत जो फसल होती है उसे जून जुलाई में बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर में इसकी कटाई की जाती है। जून जुलाई में गर्मी का मौसम होता है तो उसकी परिस्थिति को आप याद रख सकते हैं कि इसके लिए उच्च तापमान और साथ में वर्षा भी होती है तो आर्द्रता की आवश्यकता होती है। तो इसके लिए उपयुक्त परिस्थिति याद रखिएगा, इसके लिए उच्च तापमान और आर्द्रता की आवश्यकता होती है।
इस वर्ग के अंतर्गत भारत में चावल, ज्वार, बाजरा, रागी, मक्का, जूट, मूंगफली, कपास, तंबाकू, मूंग और उड़द आदि फसलें आती है। इसे याद कर लीजिएगा कि खरीफ फसल के अंतर्गत कौन-कौन सी फसलें आती है, क्योंकि परीक्षा में पूछा जाता है कि बाजरा किस प्रकार की फसल है, तो हमें याद रखना है कि बाजरा खरीफ फसल है। इस फसल के अंतर्गत हम एक बार देख लेते हैं चावल, ज्वार, बाजरा, रागी, मक्का, जूट, मूंगफली, कपास, तंबाकू, मूंग, उड़द, ये सभी फसलें आती है। इन फसलों को जून जुलाई में बोते हैं और अक्टूबर नवंबर में इसकी कटाई कर दी जाती है। अगला वर्गीकरण है रबी फसल। इस फसल को अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है, उसके पश्चात इसे मार्च अप्रैल में काट दिया जाता है। इस फसल के अंतर्गत गेहूं, चना, सरसों, राई ये सभी फसलें आती है। तीसरा वर्गीकरण है जायद फसल। जायद फसल खरीफ और रबी फसल के बीच का जो तीन माह का अवधि होता है उसमें उगाया जाता है। जायद फसल की बुआई मार्च माह में की जाती है, जबकि जून के मध्य में इसकी कटाई कर दी जाती है। इसके अंतर्गत तरबूज, खरबूज, खीरा, ककड़ी ये सभी फसलें आती है। किस वर्गीकरण के अंतर्गत कौन सी फसल आ रही उसे याद कर लीजिएगा। जैसे अगर हमसे पूछा जाए कि चना किस फसल वर्ग के अंतर्गत आता है तो वह है रबी फसल वर्ग। अगला हम देखते हैं भारत में प्रमुख फसलें और उसके शीर्ष उत्पादक राज्य कौन से हैं। तो सबसे पहला फसल है चावल, जो कि हमारे देश का प्रमुख खाद्यान्न फसल है। यह एक प्रकार का खरीफ फसल है। और अगर हम चावल के शीर्ष उत्पादक राज्यों की बात करें तो चावल का शीर्ष उत्पादक राज्य है पश्चिम बंगाल, उसके बाद दूसरा उत्पादक राज्य है उत्तर प्रदेश और तीसरे स्थान पर आता है आंध्र प्रदेश। इसकी स्थिति आप देख सकते हैं, सबसे पहला राज्य है पश्चिम बंगाल, दूसरे स्थान पर है उत्तर प्रदेश और तीसरे स्थान पर है आंध्र प्रदेश। अगला फसल है गेहूं, जो कि एक प्रकार की रबी फसल है। चावल की अपेक्षा इसका प्रति हेक्टेयर उत्पादन अधिक होता है। अगर मान लीजिए कि एक हेक्टेयर में हम चावल उगाते हैं और एक हेक्टेयर में गेहूं उगाते हैं, तो जो गेहूं होगा उसका प्रति हेक्टेयर उत्पादकता अधिक होगा, हमें अधिक मात्रा में गेहूं प्राप्त होगी। तो इसे याद रखिएगा, चावल और गेहूं की तुलना में गेहूं की जो प्रति हेक्टेयर उत्पादकता होती है वह अधिक होती है। और हमारे देश में सन उन्नीस सौ सड़सठ में हरित क्रांति आई थी, तो हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव गेहूं के उत्पादन पर पड़ा। अगर हम गेहूं के शीर्ष उत्पादक राज्यों की बात करें तो गेहूं का शीर्ष उत्पादक राज्य है उत्तर प्रदेश, दूसरे स्थान पर है पंजाब और तीसरे स्थान पर है हरियाणा। ये गेहूं के तीन शीर्ष उत्पादक राज्य हैं, पहला है उत्तर प्रदेश, दूसरा है पंजाब और तीसरा है हरियाणा।
अगली फसल, यह भी एक प्रमुख खाद्यान्न फसल है और इसकी गणना मोटे अनाज के रूप में की जाती है। ज्वार एक प्रकार का मोटा अनाज है जो कि हमारे देश का महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है। अगर हम ज्वार के शीर्ष उत्पादक राज्यों की बात करें तो वह राज्य है कर्नाटक। याद रखिएगा, यह परीक्षा में पूछा जाता है कि ज्वार का शीर्ष उत्पादक राज्य कौन सा है, तो वह राज्य है कर्नाटक। अगला है बाजरा। यह भी मोटे अनाज के अंतर्गत आता है और शुष्क परिस्थितियों में यह पैदा होती है। बाजरा के शीर्ष उत्पादक राज्य की बात करें तो बाजरा का शीर्ष उत्पादक राज्य है राजस्थान। अगला है मक्का, जिसका शीर्ष उत्पादक राज्य है कर्नाटक। इन सभी के शीर्ष राज्यों को याद रखिएगा, परीक्षा में यह सीधे पूछा जाता है। अगली फसल है दलहन फसलें। दलहन फसलें शाकाहारी मनुष्यों के लिए प्रोटीन का एक प्रमुख स्रोत होती है। दलहन फसलों की जड़ों में राइजोबियम नामक सहजीवी होता है जो कि नाइट्रोजन की आपूर्ति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिससे मिट्टी की उर्वरकता बढ़ती है। दलहन फसलों के अंतर्गत कुछ फसल ऐसे होते हैं जो कि रबी फसल के अंतर्गत आते हैं, जबकि कुछ फसल खरीफ फसल के अंतर्गत आते हैं। यदि हम दलहन फसलों में रबी फसल के अंतर्गत आने वाले फसलों की बात करें तो वे फसल हैं अरहर, चना, मटर, मसूर। तो ये रबी फसल हैं जिनकी बुआई जो है नवंबर माह में शीत ऋतु में की जाती है, जबकि खरीफ फसल के अंतर्गत मूंग, उड़द ये सभी आते हैं। ये खरीफ फसल के अंतर्गत आने वाले दलहनी फसलें हैं। इनकी बुआई जून जुलाई में की जाती है और अक्टूबर नवंबर में इनकी कटाई कर दी जाती है। अगर हम दलहनी फसलों के अंतर्गत आने वाले विभिन्न फसलों के शीर्ष उत्पादक राज्यों की बात करें तो पहली फसल है चना, जिसका शीर्ष उत्पादक राज्य है मध्य प्रदेश। वहीं अरहर का शीर्ष उत्पादक राज्य है महाराष्ट्र। याद रखिएगा, चना का शीर्ष उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश है, जबकि अरहर का शीर्ष उत्पादक राज्य महाराष्ट्र है। अगली फसल है गन्ना। गन्ना एक लंबी अवधि की फसल होती है। इसे पूर्ण रूप से तैयार होने में एक वर्ष का समय लगता है। अगर हम गन्ना के शीर्ष उत्पादक राज्य की बात करें तो वह राज्य है उत्तर प्रदेश। अगला है तिलहन। यह अनुपजाऊ और शुष्क क्षेत्रों में उपजाई जाती है। तिलहन के अंतर्गत सरसों जो रबी फसल के अंतर्गत आती है, जबकि मूंगफली खरीफ फसल के अंतर्गत आती है। अगर हम तिलहन के अग्रणी उत्पादक राज्य की बात करें तो तिलहन के अग्रणी उत्पादक राज्य हैं राजस्थान। तिलहन के अंतर्गत जितने भी फसल आते हैं, अगर हम उसको सम्मिलित रूप से कहें कि तिलहन का शीर्ष उत्पादक राज्य कौन सा है तो वह है राजस्थान। तिलहन के अंतर्गत बहुत से फसल आते हैं, जिसमें से सोयाबीन ऐसी फसल है जिसका सर्वाधिक उत्पादन होता है। तिलहन के अंतर्गत शीर्ष उत्पादक राज्यों में पहला है मध्य प्रदेश जो कि सोयाबीन का शीर्ष उत्पादक राज्य है, यहाँ पर आप उसकी स्थिति देख सकते हैं। यहाँ पर स्थित है मध्य प्रदेश जो कि सोयाबीन का शीर्ष उत्पादक राज्य है। इससे पहले हमने चना के शीर्ष उत्पादक राज्य के रूप में मध्य प्रदेश ही पढ़ा। अगला है मूंगफली, जिसका शीर्ष उत्पादक राज्य है गुजरात। उसके पश्चात है सरसों, जिसका शीर्ष उत्पादक राज्य है राजस्थान। सूर्यमुखी, जिसका शीर्ष उत्पादक राज्य है कर्नाटक। और नारियल का शीर्ष उत्पादक राज्य है केरल। केरल नारियल मसाला का शीर्ष उत्पादक राज्य है। अगला हम देखते हैं चाय। चाय हमारे देश का प्रमुख पेय फसल है। चाय का उत्पादन हल्की ढाल वाली उपजाऊ मिट्टी में किया जाता है। चाय के शीर्ष उत्पादक राज्य की बात करें तो वह राज्य है असम। ब्रह्मपुत्र नदी घाटी के आसपास के क्षेत्रों में चाय का सर्वाधिक उत्पादन होता है और यह हल्की ढाल वाली उपजाऊ मिट्टी में इसका उत्पादन किया जाता है। अगला है कहवा। यह भी पर्वतीय ढालों वाली लावा निर्मित मिट्टी में इसका उत्पादन किया जाता है। अगर हम कहवा के शीर्ष उत्पादक राज्य की बात करें तो कहवा का शीर्ष उत्पादक राज्य है कर्नाटक। यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्नाटक कहवा का शीर्ष उत्पादक राज्य है और यह भी पर्वतीय ढालों की लावा निर्मित मिट्टी में उत्पादन की जाती है। भारत में अरेबिका कहवा का सर्वाधिक उत्पादन होता है। लगभग 60 प्रतिशत कहवा अरेबिका कहवा के अंतर्गत उत्पादित की जाती है। उसके बाद अगला है कपास। प्रायद्वीपीय पठार में लावा निर्मित काली मिट्टी में कपास का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। परीक्षा में यह पूछा जाता है कि कपास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है, तो वह मिट्टी है काली मिट्टी, जो कि प्रायद्वीपीय पठार के लावा निर्मित क्षेत्रों में पाई जाती है। दक्कन के पठार क्षेत्र में काली मिट्टी का विस्तार है, जहां पर कपास का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। तो इसी प्रकार आप समझ सकते हैं कि कपास के शीर्ष उत्पादक राज्य हैं महाराष्ट्र। इसके बाद अगला फसल है जूट, जो कि एक प्रकार की रेशेदार फसल है। यह फसल रबी फसल के अंतर्गत आती है। अगर हम जूट के शीर्ष उत्पादक राज्य की बात करें तो वह राज्य है पश्चिम बंगाल। जूट के अतिरिक्त जूट से बनने वाले सामग्री है उसका भी शीर्ष निर्माणकर्ता राज्य पश्चिम बंगाल है। इसके बाद अगला है रबर। दक्षिण भारत में रबर के उत्पादन के लिए उपयुक्त दशाएं हैं। रबर के शीर्ष उत्पादक राज्य है केरल। केरल में हमने पढ़ा कि यह मसालों का शीर्ष उत्पादक राज्य है। इसके अतिरिक्त रबर और नारियल का शीर्ष उत्पादक राज्य है। अगला फसल है तंबाकू, जो कि पुर्तगालियों के द्वारा भारत में लाई गई है। इसके लिए कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई के माध्यम से इसका उत्पादन किया जाता है। अगर हम तंबाकू के शीर्ष उत्पादक राज्य की बात करें तो तंबाकू का शीर्ष उत्पादक राज्य आंध्र प्रदेश है। अगला है मसाला, जिसका भारत सबसे बड़ा उत्पादक और सबसे बड़ा निर्यातक है। मसालों के शीर्ष उत्पादक राज्य की बात करें तो वह राज्य है केरल। उसके बाद अगला है फल, जो कि भारत इसका शीर्ष उत्पादक राष्ट्र है। भारत में फलों का सर्वाधिक उत्पादन होता है।
उसके बाद अगला है केला, जिसके शीर्ष उत्पादक राज्य है महाराष्ट्र, जबकि सेब के शीर्ष उत्पादक राज्य हैं हिमाचल प्रदेश। यहाँ पर आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश जहाँ पर सेब का सर्वाधिक उत्पादन होता है, वहीं केले का सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र राज्य में होता है। इसके बाद अगला फसल है रेशम, जिसका शीर्ष उत्पादक राज्य है कर्नाटक। यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्नाटक रेशम का शीर्ष उत्पादक राज्य है। रेशम उत्पादन के लिए जो पद्धति अपनाई जाती है उसे सेरीकल्चर कहा जाता है। अगला है केसर उत्पादन। भारत में केसर की खेती हिमालय के आसपास के क्षेत्रों में की जाती है। केसर के शीर्ष उत्पादक राज्य हैं जम्मू कश्मीर। तो इस प्रकार हमने भारत के विभिन्न फसलों और उनके शीर्ष उत्पादक राज्यों के बारे में पढ़ा। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी और आगे भी ऐसे ही और वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल का नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा डाली गई सारी वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। धन्यवाद।